आप देख रहे हैं पुलिस पाला वैब नियूज और मैं हूँ आपके साथ हर्षता पुर्विन अगर पालिक अध्यक शिरीना आनंद जैन साहिद भारी संख्या में गडमान इनागरी को पस्तत हुए इस टूना मैंड में कुल चौसस टीमों ने हिस्ता लिया जिसमें प्रति दिन तीन तो कभी चार लीग मैच खेले जा रहे हैं उक्त मैच में सबी लोग मैच खेले जा चुके हैं आगामी मंगलवार से क्वार्टर फाइनल मैच शुरू होगा मैच का फाइनल 27 दिसम्बर को खिला जाएगा जिसमें विजेता टीम को एक लाख 11,000 रुपे और विजेता टीम को 51,000 रुपे की प्रोटसाहन राशी प्रदान की जाएगी ओक्तमैच में युवाओं का उत्सा बढ़ाने युवानिता मंतिवारी और हरस्तिवारी अहम भूमिका निभा रहे हैं विजेता चार वर्षों से हो रहे विजेता कप टूर्नामेंट का खास और देश आसफास ग्रामिन शित्रों की युवाओं की प्रदिवाओं को जागरत करना है जसमें युवाओं में अधिक से अधिक प्रोटसाहन बढ़ाया जा सके आज यहां विजेता कप में मेरा आना हुआ है और जिस तरीके की विवस्था यहां पर मैं देख रहा हूँ आप सभी देख रहे हैं बहुत ही शांदार रतिक वातावरण है एक ऐसा लग रहा है कि हम कहीं प्रदेश लिवल के टूर्नामेंट में हम यहां पर शरीक हुए है जो सारी विवस्था हैं हमारी विदायक कप के जो सयूजक है उन सब में की है मैं सबस्ता हूँ कि इसके पहले भी एक बार यह आयोजन हो चुका है और बहुत सफल रहा वह आयोजन उसके बाद यह पुना है अज बनागर विदायक से अच्छेत्र के हमारे लोग प्रीव ध सारी टीमों के द्वारा खेला भी जा रहा है और जो विवस्था है मैं समस्ता हूँ कि इससे सीख कर काफी जगे इसका प्रियोग भी होगा और ऐसा लग रहा है कि हम कोई इंटरनेशनल मैस से कहीं कम नजर नहीं आ रहा है आप सभी इसको लाइब अपने मुवाइल में भी देख सकते हैं वह सबस्ता हूँ बहुत ही शांदार आयोजन बहुत सांदार समय पे हो रहा है क्योंकि लगातार क्रोना की दो साल जो गुजरे हैं लोग बड़े विचलित थे और इससे पाहर निकलने का भी और हमारी युवासाजियों को भी इन्वाल होने का अच्छा मों इसका फाइनल वाल इसका पूल उत्यस है कि क्रामीर छेत्र और जबलपुर चिले के जो हमारी युवादी हैं उनको प्रोच्छाहत करने का काम है और आयोजन समीदी का जाय तो है कि हमें वह वेवस्ता है देना है जिससे हम उनका खिलाडियों के प्रती रूची ज्यादा पुढ़े सबसे महाद्वाद है कि हमारे ग्रामीर छेत्रे के खिलाड़ी यदि देश में प्रोदेश में आज़ी खेलेंगी तो इसी माप्तंड का हम लोग जिए मैच कराने के प्रयास कर रहे हैं और सभी खिलाड़ीयों को हम लोग प्रोफसाहत करने के लिए हर प्रयात क कर रही है और 26 तारिक को एक प्राद मैच यहां देखने को में